गुड आफ्टरनून एवरीवन और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel the agriculture Guruji में। तो जैसा कि आप सभी जानते हो IBPS AFO के लिए सारी की सारी जो क्लासेस हैं वो फ्री ऑफ कॉस्ट में यहाँ पर लेकर आ रहा हूँ। हाँ, नोट्स का एक मैंने नॉमिनल फ़ी रखा हुआ है 299, तो आप हमारी ऐप से जाके वो नोट्स परचेस कर सकते हैं और वहाँ पर आप उसे रीड कर सकते हैं, डाउनलोडेबल नहीं। बॉबी, अमित, सरिता, शिव कुमार, आशुतोष कुमार, सभी को भी यहाँ पर गुड आफ्टरनून। <clears throat> चलिए सारे लोग ज्वाइन हो जाइए, जब तक मैं एक बार क्लास को भी देख लेता हूँ, क्लास जो है अपनी ठीक चल रही है या नहीं। जो बच्चे इंदौर में रहते हैं उनके लिए मैं एक बात बता दूं कि एक कोचिंग से मेरे लिए फ़ोन आया हुआ है कि भाई ऑफलाइन आकर आप हमारा एक लेक्चर ले लीजिए, तो वहाँ पर भी मैं आज जो है डेमो देने के लिए जाने वाला हूँ। तो जितने भी बच्चे यहाँ पर हैं, हो सकता है उन्हें ऑफलाइन पढ़ने का मौका मिले मेरे से, यदि वो लोग उस कोचिंग में पढ़ते होंगे तो। चलिए भाई, ठीक है, क्लासेस वगैरह ठीक चल रही हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ पर मैं देख पा रहा हूँ। और यदि 360p की बात करें तो 360p में भी ठीक चल रहा है क्लास, ऑल क्लियर है, वॉइस वगैरह तो आ ही रही होगी आप लोगों को। चलिए अब जितने बच्चे जुड़ चुके हैं यहाँ पे, बॉबी, जितेंद्र और <clears throat> शिवजी, साथ ही साथ में सरिता, अमित चंद्रा और यहाँ पे आशुतोष। अब मैं यहाँ पर आपको बता दूं कि भाई हम पढ़ चुके हैं लेक्चर नंबर एट तक, और लेक्चर नंबर एट में हमने क्या पढ़ा था वो भी मैं यहाँ पर चार से पांच स्लाइड्स लेकर आया हूँ ताकि आप लोगों का एक जो लिंक है वो लिंक बन जाए। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं हमने क्या क्या पढ़ा था। तो देखो एट लेक्चर में हम पढ़ रहे थे, लेक्चर नंबर एट, इससे पहले जो भी हमारा दस दिन पहले लेक्चर हुआ था वहां की बात चल रही है। बात को जरा ध्यान से सुनिएगा। डार्क रिएक्शन और लाइट रिएक्शन हम पढ़ रहे थे फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस में दो फेजेस हमने देखी, एक थी हमारी लाइट फेज और एक थी हमारी डार्क फेज। तो लाइट फेज में हमने देखा कि यहाँ पे एनएडीपी बनते हैं और यहाँ पर एटीपी बनते हैं, और ये जो NADPH2 होते हैं और एटीपी होते हैं, ये आगे चलकर डार्क रिएक्शन में भाग लेते हैं और डार्क रिएक्शन के थ्रू ही CO2 का एसिमिलेशन होता है, CO2 का कन्वर्जन होता है कार्बोहाइड्रेट में, या फिर हम यूँ कहें ग्लूकोज या फिर शर्करा में, तो कार्बोहाइड्रेट हमारे वहाँ पर बनते हैं। कार्बोहाइड्रेट बनने के साथ साथ हमने देखा कि जो जल और CO2 का उपयोग होकर प्रकाश की उपस्थिति में एक कार्बोहाइड्रेट बनाया जा रहा था, उसके साथ ही साथ में ऑक्सीजन भी रिलीज की जा रही थी। फिर ऑक्सीजन कहाँ से आती है, कार्बन डाइऑक्साइड से आती है या फिर जल से आती है, उस बात पर बहुत सारे विवाद हुए। उन विवादों को फिर वहाँ पर आगे चलकर जो है आपका आ, उनका निराकरण किया गया कि नहीं भैया जल से ही ऑक्सीजन प्राप्त होती है। तो नए जो एंशिएंट व्यू था उसके हिसाब से भी हमने देखा और जो मॉडर्न व्यू था उसके हिसाब से भी पूरी की पूरी इक्वेशन हमने देखी। डार्क फ़ेज़ में हमने देखा लाइट रिएक्शन तो चाहे सी थ्री प्लांट हो या फिर सी फोर प्लांट हो या फिर कैम प्लांट हो, उन सभी में लाइट फ़ेज़ जो होती है वो सेम होती है, लेकिन जो डार्क फ़ेज़ होती है उसके हिसाब से प्लांट को हमने अलग अलग बांट दिया, यानी कि जो साइकिल चल रही थी यहाँ पे तीन प्रकार की साइकिल हमने देखी, C three cycle, C four cycle और कैम साइकिल। सी थ्री साइकिल को सी थ्री नाम इसलिए दिया गया क्योंकि उसमें जो फ़र्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट होता है वह तीन कार्बन वाला होता है। सी फोर को सी फोर नाम इसलिए दिया गया क्योंकि जो फ़र्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट होता है वो चार कार्बन वाला होता है। और कैम प्लांट के बारे में हम आगे पढ़ेंगे कि कैम प्लांट में क्या चलता है। वहाँ सी थ्री सी फोर दोनों ही आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन उनमें रात में आपके फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया होती है, कैसे होती है, क्या वो CO2 को स्टोर करते हैं और रेस्पिरेशन के हिसाब से किस तरह से CO2 का यूज वहाँ पे किया जाता है, वो सब अपन आगे देखने वाले हैं। तो सी थ्री प्लांट के बारे में जो हम पढ़ रहे थे, सी थ्री साइकिल को हम कैल्विन साइकिल भी कहते हैं। कैल्विन साइकिल इसलिए बोला क्योंकि इसका निजात, इसका सबसे पहले जो डेमोन्स्ट्रेशन है वो कैल्विन ने किया था। कैल्विन नाम के साइंटिस्ट के नाम पर इनका सी थ्री साइकिल पड़ गया। तो आपको फिर मैंने बताया था कि आपको याद रखना है जो सी थ्री प्लांट, जो सी थ्री साइकिल के एग्जाम्पल है, जैसे wheat, rice, barley, pulses, cotton, oats, sunflower, rye, potato, sweet potato, tomato, sugar beet और भी बहुत सारे प्लांट्स ऐसे होते हैं जिनमें सी थ्री साइकिल पाई जाती है, वो हमें एग्जाम्पल याद रखना है, ठीक है। वो आपको एग्जाम्पल जो है याद रखना है। soil science के नोट्स बहुत सारे बच्चे मांग रहे हैं, ये मैं नोट्स आपको अपलोड करा दूँगा परसों तक, परसों तक अवेलेबल करा दूँगा। बाकी जो बचा हुआ पार्ट होगा वो भी उसमें ऐड हो जाएगा, यानी कि अभी तक जितना पढ़ा दिया है और अभी तक जितना पढ़ाने के अलावा और जो मैं आगे यहाँ पर बना चुका हूं वो सारे के सारे नोट्स आपको कल या परसों में अवेलेबल करा दूँगा, और जो उसमें ऐड करूँगा न्यू पार्ट वो बाद में मैं उसमें अवेलेबल करा दूँगा, परेशान मत हो। अब मैं वहाँ पर क्या करने वाला हूँ, जो नोट्स मैंने आप लोगों को प्रोवाइड कराए वहाँ पर जितने नोट्स मैंने बना लिए हैं पहले, अभी उनमें विदाउट एडिटिंग ही वहाँ पर मैं अपलोड कर दूँगा। विदाउट एडिटिंग अपलोड करने के बाद में हम वहाँ पे क्या करेंगे, जो भी मैं ऐड करते जाऊँगा उनको रिप्लेस करते जाऊँगा, ठीक है। न्यू नोट्स से पुराने नोट्स को रिप्लेस करते जाएँगे, इससे कि आपको ये भी नहीं लगेगा कि वहाँ पर प्रॉपर नोट्स नहीं है।
और आप जितना पढ़ सकते हैं उतना आप वहाँ पे पढ़ सकते हैं, बाकी उसको हम एक्सचेंज भी करते जाएंगे, परेशानी नहीं है, ठीक है। लेकिन इससे पहले आपको जाके वहां पे 299 का पेमेंट करना होगा, छोटा सा पेमेंट मैंने रखा हुआ है। अब देखो यहाँ पे बोर्ड है और जो भी एक्सपेंसेस आते हैं थोड़े बहुत किराया वगैरह जो रूम का होता है तो वो तो अपने को निकालना ही होगा, वो तो अपने को गेन करना होगा, नहीं तो फिर वो कहाँ से देंगे। हाँ, जब यूट्यूब से बहुत अच्छा अपना इनकम होने लगेगा तो नोट्स वगैरह भी फ्री में देने का मैंने सोचा है, लेकिन अभी तो उतना नहीं हो पाता है जनरेट, इसीलिए नोट्स की फी मैंने रखी हुई है, वो भी आपको एक ही बार पे करना है और जब तक एग्जाम नहीं हो जाएगा IBPS AFO का तब तक वैलिड रहेगा। उसके लिए फिर एक साल के लिए मैं 300 में ही दूंगा, इससे ज़्यादा फी नहीं करने वाला हूँ, ये मैंने सोच रखा है, ठीक है। तो जिन भी बच्चों को जरूरत हो वो जाके वहां पे ले सकते हैं। तो जैसा मैंने बताया था एग्जाम्पल हमें याद रखना है, फिर उसके बाद में आरयूबीपी होते हैं। आरयूबीपी 5 कार्बन वाला एक मॉलिक्यूल होता है, 5 कार्बन वाले 6 मॉलिक्यूल आरयूबीपी के होते हैं, 6 CO2 से मिलकर एक छह हमारे जो कार्बोहाइड्रेट के मॉलिक्यूल हैं वो बनाते हैं, लेकिन 5 कार्बोहाइड्रेट के मॉलिक्यूल वापस से आरयूबीपी बना लेते हैं और एक कार्बोहाइड्रेट का मॉलिक्यूल कंज्यूम कर लिया जाता है एज आ फूड के रूप में। तो ये सब हमने देखा हुआ है, ये सब हमने पढ़ा हुआ है। फिर हम चलें आगे, मैंने ये सारी की सारी साइकिल्स आप लोगों को बताई थी कि किस तरह से साइकिल चलेगी। C three cycle, Calvin cycle हमारी एंडोथर्मिक होती है। एंडोथर्मिक का और एक्सोथर्मिक दोनों को मैंने आपको बताया था कि एंडोथर्मिक का मतलब है जिसमें एटीपी यानी कि जो एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट है उसका उपयोग किया जा रहा हो तो वो एंडोथर्मिक रिएक्शन हमारी होगी। एक्सोथर्मिक जिसमें एटीपी क्रिएट किए जा रहे हों, एटीपी बनाए जा रहे हों, एटीपी निकाले जा रहे हों, वो हमारी एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती है। आगे चलें भाई, आगे हम बात करें तो यहाँ पर फिर से वही साइकिल हमने किस तरह से 5 कार्बन वाले जो 6 मॉलिक्यूल थे और 6 CO2 यानी कि 36 कार्बन मिलकर हमारे किस तरह से रिएक्शन में भाग लेते हैं और एक मॉलिक्यूल हमारा कार्बोहाइड्रेट का यहाँ पर निकल जाता है, बाकी के जो बचे हुए मॉलिक्यूल हैं वो हमारे फिर से आरयूबीपी बना लेते हैं। ये सारा का सारा मैटर हमने यहाँ पर देख रखा था। फिर चलें हम आगे बात करें तो ये रिएक्शन मैंने आपको बताई कि आरयूबीपी, आरयूबीपी की उपस्थिति में सबसे पहले बनता है पीजीए। क्या बनता है? पीजीए। और पीजीए का फुल फॉर्म याद रखिएगा फॉस्फोग्लिसरिक एसिड। और पीजीए के भी दो अणु हमें मिलते हैं यहाँ पर, 3 कार्बन और 3 कार्बन वाले। उसके बाद में पीजीए से बनता है पीजीएएल, फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड, ठीक है। फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड किस एंजाइम की उपस्थिति में बनता है? एंजाइम का नाम याद रखना है। यहाँ पर जो NADPH2 था वहां से H2 हमारा निकल जाता है, NADP बनता है और एडीपी से एक हमारा पीआई भी निकल जाता है, मतलब एटीपी एक हमारा यहाँ पे खर्च हो जाता है और जो एडीपी है उसमें एक इनऑर्गेनिक फॉस्फेट के फॉर्म में फॉस्फेट अलग हो जाता है। ये सब हम पढ़ चुके हैं भाई, इससे पहले वाले लेक्चर में हम सब पढ़ चुके हैं, इसीलिए मैं आपको यहाँ पे डिटेल में नहीं बता रहा हूं, जल्दी जल्दी बता रहा हूं क्योंकि मैं आपका रिवीजन कर रहा हूं, ठीक है। हम्म, गौरी जी आप क्या बोलना चाह रहे हैं? गौरी देशमुख सर, बॉर्न के लिए फॉर्म भरना क्या?
बैंक ऑफ महाराष्ट्र के लिए फॉर्म भरना क्या? आ, गौरी जी बिल्कुल, बैंक ऑफ महाराष्ट्र के लिए फॉर्म सभी को भरना है जो भी एलिजिबल है, जो भी एलिजिबल हैं बैंक ऑफ महाराष्ट्र के लिए फॉर्म आप लोग अप्लाई करें भैया। AFO अच्छी पोस्ट है और सबसे बड़ी बात कि उसमें सिर्फ और सिर्फ अपना agriculture आने वाला है। अब फिर मैंने यहाँ पर आपको बताया था कि जो फॉस्फोग्लिसराल्डिहाइड है इक्विलिब्रियम की सहायता से कीटोन बनता है, कीटोन से आपका PGAL भी बन जाता है, फिर एल्डोलेज एक शर्करा बन जाती है, कार्बन और तीन कार्बन और तीन कार्बन को मिलाकर कंबाइन हमारा फ्रक्टोज वन सिक्स डाइफॉस्फेट बन जाता है। फॉस्फेटेज में से एक फॉस्फेट अलग कर दो, हमारा बन जाएगा फ्रक्टोज। फ्रक्टोज के बाद में हमने देखा था यहाँ पर ये पूरी की पूरी जो प्रक्रिया थी ये थी आपकी राइबुलोज वन फाइव बायफॉस्फेट को बनाने की, ठीक है। जैसे यहाँ पे हमने देखा ये बन रहा है यहाँ पे राइबुलोज वन फाइव बायफॉस्फेट RUBP को बनाने की ये जो पूरी प्रक्रिया थी वो भी मैंने आपको बताया, कौन-कौन से अणु हमें वहां पर मिलते हैं, बाकी सारे अणु जो थे मैंने काट कर भी बताए थे आपको लेक्चर नंबर एट में। अब इसके बाद हम चलते हैं कहां पर, CO2 को CH2O में फूड फाइव ग्राम एनर्जी जो हंड्रेड मॉलिक्यूल्स हैं, फाइव मिलीग्राम एनर्जी जो है वहां पर मिल रही थी। उसके बाद में मैंने यहाँ पे इन्फ्रेंस भी कुछ देख बता दिए थे कि क्या यहाँ पर हो रहा है और एक स्पेसिफिक टाइम पर हमने देखा CO2 होना चाहिए, कौन लिमिटिंग फैक्टर की तरह काम कर रहा है, वो सारा कुछ हमने यहाँ पर देख लिया था। बैंक ऑफ महाराष्ट्र को कंसीडर करते हुए मटेरियल प्रोवाइड कराइए sir. Elisha ji bank of Maharashtra को ही कंसीडर कर रहा हूं, बैंक ऑफ महाराष्ट्र और IBPS AFO में कोई अंतर नहीं है। देखिए वहां पे प्रोफेशनल नॉलेज का मतलब ही होता है agriculture, जो agronomy soil science हम पढ़ रहे हैं और अभी आगे जितने भी आने वाले सब्जेक्ट पढ़ेंगे ना सारे के सारे आपके इसी से कंसीडर किए जाएंगे। जैसे ही एग्जाम होगा, अभी महाराष्ट्र के बच्चों ने एक और एग्जाम दिया हुआ है वहां पे जो देखिए MCAER करके होता है, उनसे आप पूछिएगा, जितने महाराष्ट्र के बच्चे मेरे यहाँ पे जुड़े हैं उनका इतना बढ़िया फीडबैक रहा कि सर आपने जो पढ़ाया था वहां से क्वेश्चंस आए थे और हम बहुत सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट करके आए हैं एकदम एक्यूरेसी के साथ में, तो वो बहुत बड़ी बात है। अभी पढ़िए तो पहली क्लास आपने ली नहीं, उसको कंसीडर करके पढ़ाएं, उसको कंसीडर, सारे एग्जाम कंसीडर होते हैं यहाँ पे। वही मैं आपका जो मिथ होता है ना उसे मैं क्लियर कर रहा हूं यहाँ पे। फ्री में क्लास देकर आपका जो मिथ है कि इस एग्जाम के लिए अलग पढ़े क्या उस एग्जाम के लिए, भाई agriculture agriculture है, principle of agronomy principle of agronomy ही रहेगा चाहे वह कोई भी agriculture का एग्जाम हो। Plant pathology में कॉजल ऑर्गेनिज्म ही पढ़ना है, कोई भी agriculture एग्जाम हो। entomology में इंसेक्ट ही पढ़ेंगे, ऐसा तो है नहीं कि entomology में हम और कुछ पढ़ने लगेंगे। हाँ, उनका जो बेसिक्स है वो बेसिक्स हम पढ़ेंगे, उतना डीप में हमें नहीं जाना है कि entomology के बारे में यदि हम पढ़ रहे हैं तो एक पर्टिकुलर इंसेक्ट की हम वहां पर स्टडी नहीं करते हैं। entomology में पीएचडी का मतलब क्या है कि भाई आप एक पर्टिकुलर इंसेक्ट की उसका यदि हम बात करें सारा का सारा जो भी वहां पे आ, उसके जो आ, ऑर्गेनिज्म है, यानी आप, ये हम कहें कि उसके जो भी आ, अंग होते हैं उनके बारे में हम एकदम स्टडी करते हैं डीपली, लेकिन डीपली स्टडी करने की हमें यहाँ पे आवश्यकता नहीं है, सिंपल सी बात है। हाँ, इंडिया के लिए है मोहित प्रजापति जी। तो ये सब हमने देख लिया था। अब मैं यहाँ पर स्टार्ट करूंगा हैच एंड स्लैक साइकिल यानी कि सी फोर साइकिल। अब क्या पढ़ेंगे आज हम यहाँ पे, Hatch and Slack cycle, C four cycle. अब ये जो हैच एंड स्लैक साइकिल है, सी फोर साइकिल, इसका नाम क्यों रखा गया? क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया है जो सी थ्री साइकिल है उसमें बनने वाला जो फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट होता है, जो फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट होता है वह होता है थ्री कार्बन वाला, तीन कार्बन वाला, इसलिए हमने सी थ्री साइकिल नाम रखा। बिल्कुल as it is same concept है हमारा कि सी फोर साइकिल में क्या है, बनने वाला जो पहला प्रोडक्ट होगा वो चार कार्बन वाला प्रोडक्ट होगा, ठीक है। अब हैच और स्लैक साइकिल क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि हैच और स्लैक ने इसको डेमोस्ट्रेट किया था, यानी कि इसने इसकी खोज की थी। सबसे पहले हमें सी फोर के एग्जाम्पल देखना है। किसी ना किसी एग्जाम में सी फोर प्लांट के एग्जाम्पल आ ही जाते हैं। तो देखिए शुगर कैन, मेज, सोरघम, बाजरा, Napier grass, Panicum species, finger millet, amaranthus, ये सारे के सारे हैं हमारे सी फोर प्लांट के एग्जाम्पल। सी फोर प्लांट के एग्जाम्पल हैं सभी के सभी। आपको कंठस्थ याद होना चाहिए। क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है, क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा इनमें से सी फोर प्लांट है, ठीक है, इनमें से सी फोर प्लांट है तो आपको दिया जाएगा शुगर कैन, मेज, सोरघम, या फिर शुगर कैन देके वहां पे सी थ्री प्लांट के तीन ऑप्शन दे देगा, तो आपको एक अलग करना है कि सी फोर प्लांट कौन सा है। क्वेश्चन इसका उल्टा भी हो सकता है कि इनमें से कौन सा सी फोर प्लांट नहीं है, है ना, इनमें से कौन सा सी फोर प्लांट नहीं है, तो आपको तीन ऑप्शन सी फोर प्लांट के मिलेंगे, एक मिल जाएगा सी थ्री का या फिर कैम का, तो आपको वहां से वो ऑप्शन चूज करना होगा। इस प्रकार से क्वेश्चन हमेशा आते हैं। मैं हमेशा आपको बताता हूं कि क्वेश्चन किस तरीके से पूछे जाते हैं। जब हम एमसीक्यूज को सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे तो आपको पता लगेगा कि हाँ यार क्वेश्चन कैसे आते हैं। तो यहां पर एमेरेंथस हो गया और इन सभी को हम सी फोर प्लांट कहते हैं। 1965 में जो आपके कॉर्टशैक थे और हार्ट एंड बर, इन तीनों ने मिलकर कार्य किया किस पर? देखिए CO2 तो लिया था, लेकिन इन्होंने CO2 लिया आ, जो C14O2 है उसको यहां पर इन्होंने यूज किया। जैसे कार्बन का यदि हम जो नॉर्मल कार्बन होता है उसका परमाणु क्रमांक तो आपका छह है, परमाणु भार क्या होता है 12 होता है, ठीक है। लेकिन इन्होंने कौन सा लिया 14, जिसका परमाणु भार 14 था, उस कार्बन का यूज किया शुगर कैन की लीव्स में। और इन्होंने पाया कि जो C4 है वो डाइकार्बोक्सिलिक एसिड, मैलेट और aspartate to the major labelled product in very short period of photosynthesis. मतलब कि फोटोसिंथेसिस का बहुत ही कम समय में इन्होंने देखा कि शुगर कैन की जो लीव्स हैं उसमें इन्होंने कार्बन का एक आइसोटोप यूज किया सी फोर्टीन वाला, और वहां पे देखा कि जो डाइकार्बोक्सिलिक एसिड है, मैलेट है और एस्पार्टेट है, वो वहां पर आपके बन रहे थे बहुत ही कम समय के लिए। फोटोसिंथेसिस में वेरी शॉर्ट पीरियड के लिए इन सब का प्रोडक्शन वहां पर हो रहा था। फिर आगे चलें तो आगे बात करें तो इनका जो ऑब्जर्वेशन था इन्होंने कंफर्म किया, आ, किसने कंफर्म किया इस ऑब्जर्वेशन को? एम डी हैच ने और सी आर स्लैक ने। तो इसीलिए इसका नाम रखा गया हैच एंड स्लैक। और इन्होंने कंफर्म इसको किया था 1967 में क्वींसलैंड ऑस्ट्रेलिया में। कहां पर? क्वींसलैंड ऑस्ट्रेलिया में। तो ये सारी की सारी बातें जो मैं आपको बता रहा हूं 1967 क्वींसलैंड ऑस्ट्रेलिया, ये सब आपको याद होना चाहिए क्योंकि भाई यहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्वेश्चन जब आपके नॉर्मल वे में पूछे जाते हैं तो ऐसे ही क्वेश्चन, अभी आपने देखा होगा यूपी पीजीटी जिसकी की सैलरी 55 से 60 हजार है, इतना रद्दी पेपर वहां पर पूछा गया कि आप देखोगे तो कहोगे यार क्या क्वेश्चन आया है। मतलब आप पढ़ पढ़ के पूरा इतना सारा पढ़ पढ़ के आपने पूरी साल भर मेहनत की और आए क्वेश्चन कहां से, वही जो अपन स्टार्टिंग में पढ़ते हैं वहां से, स्टार्टिंग की 10 लाइन अपन पढ़ते थे वो 10 लाइन से ही क्वेश्चन बन रहे हैं, हर चैप्टर से वही से क्वेश्चन बन गए। तो इसका मतलब क्या है कि भाई पढ़ना तो सब है, कब कैसा क्वेश्चन पेपर आ जाए बस उसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाती है। हम्म, चलिए फिर चले हम आगे बात करें आ सब ट्रॉपिकल स्पीसीज। सब ट्रॉपिकल एक स्पीसीज है एट्रिप्लेक्स रोजिया, ठीक है। एट्रिप्लेक्स रोजिया जो है वो सी फोर साइकिल को एग्जिबिट करती है, whereas the temperate species of the same genus Atriplex rosea has only the Calvin cycle. मतलब यहां पर एक ही स्पीसीज की बात की जा रही है जो है एट्रिप्लेक्स रोजिया। एट्रिप्लेक्स रोजिया की जो सब ट्रॉपिकल रीजन में स्पीसीज पाई जाती हैं वो यहां पर शो करेंगी सी फोर साइकिल को, लेकिन यदि इसी स्पीसीज को हम देखें कि जो स्पीसीज इसकी टेम्परेट रीजन में शीतोष्ण क्षेत्रों में पाई जाती हैं वो सिर्फ और सिर्फ कैल्विन साइकिल यानी कि उनमें सी थ्री साइकिल हमें देखने को मिलता है। तो यह एक अपवाद हो गया भाई, यह एक हमारा अपवाद हो गया, तो इसे हमें याद रखना है। जो C four plants have Kranz anatomy in leaves, जो सी फोर प्लांट होते हैं उनकी लीव्स में एक विशेष प्रकार की एनाटॉमी पाई जाती है जिसे कहा जाता है क्रेंज एनाटॉमी। क्रेंज एनाटॉमी का मतलब यहां पर यह है कि इसमें दो प्रकार की क्लोरोफिल कोशिकाएं पाई जाती हैं।
दो प्रकार के जो क्लोरोफिल कोशिकाएं हैं, क्लोरोप्लास्ट जो होते हैं हमारे, एक क्लोरोप्लास्ट में पाया जाता है मीजोफिल की कोशिकाएं और एक क्लोरोप्लास्ट में उपस्थित होता है बंडल शीथ की कोशिकाएं। यानी कि दो प्रकार के क्लोरोप्लास्ट हमें देखने को मिलेंगे और उसी दो प्रकार के क्लोरोप्लास्ट को हम कहते हैं क्रेंज एनाटॉमी। उसी दो प्रकार के क्लोरोप्लास्ट को हम कहते हैं क्रेंज एनाटॉमी और इसी की वजह से ये सी फोर प्लांट इसे बोला जाता है, क्योंकि मीजोफिल और बंडल शीथ दोनों में ही आपका साइकिल जो है चलता है। Surabhi Tripathi ji good evening, good evening. अभी वैसे गुड इवनिंग तो नहीं हुआ है, कहां से गुड इवनिंग आप बोल रहे हो भाई? गुड आफ्टरनून था वैसे तो, अभी इतने जल्दी गुड इवनिंग भी हो गया। चलो ठीक है, कोई बात नहीं। अब हम यहां पर देखें, जैसा मैंने बोला इसमें दो प्रकार के क्लोरोप्लास्ट पाए जाते हैं और इसी को हम क्रेंज एनाटॉमी कह रहे हैं। तो देखो जरा, एक तो होता है नॉर्मल या फिर आइसोमॉर्फिक क्लोरोप्लास्ट। नॉर्मल क्लोरोप्लास्ट का मतलब यह है कि जैसा क्लोरोप्लास्ट हमारे सी थ्री प्लांट में पाया जाता है, जैसा क्लोरोप्लास्ट हमारे सी थ्री प्लांट में होता है वैसा ही इसमें भी पाया जाता है, तो वो तो हो गया हमारा नॉर्मल या फिर आइसोमॉर्फिक, यानी कि सी थ्री और सी फोर में बिल्कुल सेम क्लोरोप्लास्ट होगा। देन सेकंड होगा क्रेंज टाइप ऑफ क्लोरोप्लास्ट। अब क्रेंज टाइप ऑफ क्लोरोप्लास्ट में क्या होता है ये हम आगे चलकर पढ़ेंगे। सबसे पहला जो स्टेबल प्रोडक्ट होता है वह चार कार्बन वाला होता है और चार कार्बन वाला जो प्रोडक्ट होता है वो होता है आपका ओ ए ए, यानी कि ऑक्सैलो एसिटिक एसिड। क्या होता है ओ ए ए? देखो यहां से जब आपके क्वेश्चन आएंगे, जो भी बच्चे, अ, मान लीजिए अभी बीएससी के बाद एमएससी का एग्जाम देने के लिए बैठेंगे, कॉम्पिटिटिव एग्जाम जो आप देंगे, तो वहां पर ऐसे ही क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। सी फोर पौधों में बनने वाला पहला स्टेबल प्रोडक्ट होता है ओ ए ए, पी जी ए या फिर आपका आर यू बी पी दे देंगे, नन ऑफ these, तो आपका आंसर जाएगा ओ ए। सी थ्री में P G A, R U B P, R U B P क्या है? R U B P C three plants में सी ओ टू का एक्सेप्टर है। सी ओ टू का एक्सेप्टर कौन है? आर यू बी पी है। तो ये सब आपको पता होना चाहिए। सी फोर में पीईपी होगा, पीईपी अपन आगे चलकर पढ़ने वाले हैं। ये देखो, PEP carboxylase has high affinity for CO2, hence C4 plants are able to absorb CO2 strongly from a much lower CO2 concentration than the C3 plant. मतलब कि जो इसमें पीईपी है, C4 पौधों में कार्बन डाइऑक्साइड को एक्सेप्ट करने वाला कौन है? पीईपी। और ये जो पीईपी है ये हाई एफिनिटी वाला होता है। हाई एफिनिटी का मतलब यदि बहुत ही कम कंसंट्रेशन भी है CO2 का तो भी CO2 को एब्जॉर्ब करने की क्षमता रखता है। इसीलिए तो भाई C4 plant में अधिक फोटोसिंथेसिस होता है और C4 plant जो होते हैं उनकी यील्ड भी अधिक आपको देखने को मिलेगी। जैसे हम बात करें गन्ने वगैरह की यील्ड कितनी अधिक होती है, मेज वगैरह की यील्ड कितनी अधिक होती है, इसीलिए आपकी वहां पर जो है C4 plant की यील्ड अधिक हो रही है, क्योंकि CO2 को जो एब्जॉर्ब कर रहा है, जो एक्सेप्ट कर रहा है पीईपी, वह हाई एफिनिटी वाला होता है। C3 plant के लिए एक मिनिमम रिक्वायरमेंट, यानी कि मिनिमम रिक्वायरमेंट होती है CO2 की कि इतना कंसंट्रेशन होना ही चाहिए तभी फोटोसिंथेसिस होगा। लेकिन C4 में जितना भी कम से कम हो जाए लेकिन वहां पे फोटोसिंथेसिस तो होगा, क्योंकि पीईपी CO2 को वहां से निकाल ही लेता है। तो ये यहां पर बात हो गई। तो C4 में CO2 को एक्सेप्ट करने वाला कौन है? पीईपी कार्बोक्सिलेज, ठीक है। Most of the bad weed आएगा यहां पे, है ना, most of the bad weeds of the world are C four plant. अब जो हमारे वीड होते हैं, खरपतवार होते हैं, हम जानते हैं सी फोर प्लांट होते हैं। सी फोर प्लांट होने के वजह से ही जो हमारी एक सी थ्री क्रॉप होती है, यदि सी थ्री क्रॉप के साथ में वीड्स बहुत सारे आ गए, सी फोर प्लांट्स बहुत सारे आ गए, तो वहां पे क्या होगा, सी ओ टू का बहुत ज्यादा उपयोग वो करेंगे, वाटर का उपयोग वो करेंगे, न्यूट्रिएंट का उपयोग वो करेंगे, फर्टिलाइजर का उपयोग भी वीड के द्वारा कर लिया जाएगा। तो हमारी जो क्रॉप है उसके लिए क्या बचा, कुछ नहीं बचा। तो इसीलिए वहां पे जो क्रॉप वीड कंपटीशन होता है वो बहुत ज्यादा हाई होता है, और यदि वीड कंपटीशन हाई हो जाता है तो हमारी क्रॉप को बहुत ज्यादा नुकसान देखने को मिलता है। मनीष मीना जी हिंदी में भी पढ़ा दिया करो दोनों भाषा में। देखो मनीष मीना जी दोनों भाषाओं में, अब यहाँ पे इंग्लिश है, एसी के नीचे मैं हिंदी लेकर आऊं तो ना तो वो इंग्लिश वाले बच्चों को समझ आएगा ना वो हिंदी वाले बच्चों को समझ आएगा। तो थोड़ा सा आप भी समझिए। और यहाँ पर सिर्फ इंग्लिश में लिखा हुआ है, बाकी जो मेरा एक्सप्लेनेशन है वो तो सारा का सारा हिंदी में ही है। तो अब यदि आप इतना भी नहीं समझ पा रहे हैं तो फिर आपके लिए परेशानी हो सकती है। ये मैं बुरे मन से नहीं कह रहा हूं, मैं एकदम सही मन से कह रहा हूं कि भाई इतना तो आपको इंग्लिश में रुचि भी होना चाहिए और इंग्लिश में समझ भी आना चाहिए, जिससे हम आगे कोई भी एग्जाम क्वालिफाई कर सकें बेटा। नहीं तो फिर आपको परेशानी होगी यदि आप पूरा प्योर हिंदी लेकर चलेंगे। आपसे कोई थोड़ा सा भी इंग्लिश बोल देगा, आप वहां पे एकदम आ, ऐसे आ, आंसर नहीं दे पाएंगे, तो फिर वो बड़ी परेशानी वाली बात है, है ना। हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स पढ़ना चाहते हैं, बिल्कुल बहुत अच्छी बात है, मैं भी बिल्कुल सभी को ही पढ़ाना चाहता हूं। अब ऐसा तो है नहीं कि मैं भाई खुद यहाँ पर पढ़ने के लिए आया हूं, सबको पढ़ाना चाहता हूं मैं भी, बट आप भी थोड़ा सा ध्यान रखिए कि यार क्या चल रहा है क्या नहीं, उस पर थोड़ा सा ध्यान रखें। चलो देखो, अब नॉर्मल क्लोरोप्लास्ट और जो क्रेंच टाइप क्लोरोप्लास्ट होता है, इनमें अंतर समझने की कोशिश करते हैं। देखो नॉर्मल क्लोरोप्लास्ट क्या होता है, जरा देखिएगा। Such chloroplast are normal and isomorphic having grana. अब इन क्लोरोप्लास्ट में क्या-क्या देखने को मिलेगा जरा देखो, ग्रेना मिलेगा, स्ट्रोमा मिलेगा। अब ये जो ग्रेना और स्ट्रोमा क्या है, इसके बारे में सबसे पहले जब हमने फोटोसिंथेसिस स्टार्ट किया था तो मैंने आपको बताया था कि ग्रेना क्या होता है और स्ट्रोमा क्या होता है, पूरा का पूरा स्ट्रक्चर हमने देखा था। जो बच्चे स्टार्टिंग से मेरी क्लास ले रहे हैं उन्हें बिल्कुल कंफर्म इमेजिन कर पा रहे होंगे कि सर कहाँ पर बात कर रहे हैं। तो grana stroma and spreads distinctly, यानी कि ग्रेना और जो स्ट्रोमा है और जो इनको जोड़ने वाला स्ट्रोमा लैमिली था, ग्रेना लैमिली था, वो बिल्कुल एकदम डिस्टिंक्टली दिखाई देते हैं, अलग-अलग दिखाई देते हैं। जो ग्रेना है वो होता है आपका डबल मेम्ब्रेन, जिसे कि हम इसकी एक सिंगल यूनिट को कहते हैं थाइलेकॉइड, ठीक है। क्लोज्ड वेसिकल्स, जो थाइलेकॉइड है ना उसी को वेसिकल्स बोला गया और एक के ऊपर एक जमी हो, आ, जमे होते हैं और उन, उन्हीं को कहा जाता है thylakoid. The grana contains the chlorophyll. अब ग्रेना में क्लोरोफिल होता है क्योंकि आपको पता है जो लाइट रिएक्शन है वो तो ग्रेना में ही होना है, जो डार्क रिएक्शन है वो होती है आपकी स्ट्रोमा में। तो क्लोरोफिल ए भी पाया जाता है और क्लोरोफिल बी किस अनुपात में पाया जाता है, अनुपात है यहाँ पे तीन अनुपात एक। और क्लोरोफिल के साथ साथ में कैरोटेनॉइड्स भी हमें देखने को मिलेंगे। अब कैरोटेनॉइड्स किसे कहते हैं, कैरोटीन और जेंथोफिल को मिलाकर कैरोटेनॉइड्स कहते हैं, ये हमने बात देख ली थी। कैरोटेनॉल जेंथोफिल को कहते हैं और कैरोटीन तो फिर आप जानते ही हैं, जेंथोफिल इसमें पाया जाएगा। They large thylakoid extend to one end to the other end of the chloroplast called stroma thylakoid. अब यहाँ पर बोला गया है कि ये जो थाइलेकॉइड थे ये इस तरीके से कुछ लंबे हो जाते हैं, एक एंड से लेकर दूसरे एंड तक फैले होते हैं, इसको बोला गया स्ट्रोमा के thylakoid. And whereas the small thylakoid are alternatively arranged and fused with the large ones in the granum region only called grana thylakoid. फिर उन्होंने बोला जो छोटे-छोटे क्लोरो, अ, जो थाइलेकॉइड होते हैं वो एक के ऊपर एक जम जाते हैं और एक के ऊपर जम होने के बाद, अ, जमने के बाद में आपस में फ्यूज हो जाते हैं, जिसे हम ग्रेनम थाइलेकॉइड कहते हैं। चलो ठीक है भाई, क्रेंस टाइप क्लोरोप्लास्ट देखो जरा क्या है। ये जो क्लोरोप्लास्ट होते हैं ये आपके डाइमॉर्फिक होते हैं, ठीक है, आइसोमॉर्फिक नहीं होते हैं, ये होते हैं आपके डाइमॉर्फिक, यानी कि अलग-अलग होते हैं। इट इज अनडिफरेंशिएटेड। अब अनडिफरेंशिएटेड का मतलब क्या है कि आप इसे डिफरेंशिएट नहीं कर सकते हैं कि भाई इसमें ग्रेना कौन सा है और स्ट्रोमा कौन सा है, ठीक है, ग्रेना के थाइलेकॉइड कौन से हैं, स्ट्रोमा के थाइलेकॉइड कौन से हैं। And these chloroplast lack grana, in chloroplast में ग्रेना नहीं पाया जाता। बात को समझिएगा, क्रेंस टाइप जो क्लोरोप्लास्ट है उसमें ग्रेना है ही नहीं एंड कंटेन। अब ग्रेना नहीं है तो एक बात तो यहाँ से तय है कि भैया जो लाइट रिएक्शन हो रही थी वो तो यहाँ पर नहीं होगी क्योंकि ग्रेना है ही नहीं। अब जब लाइट रिएक्शन यहाँ पर नहीं होगी तो बची कौन सी, डार्क रिएक्शन। अब डार्क रिएक्शन जब इसमें हो रही है तो मतलब हम कह सकते हैं कि डार्क रिएक्शन का मतलब क्या है कि सिर्फ CO2 का एसिमिलेशन ही होगा क्रेंज टाइप क्लोरोप्लास्ट में, बाकी का जो नॉर्मल क्लोरोप्लास्ट है उसमें तो लाइट रिएक्शन आपकी होगी, तो ग्रेना नहीं होगा और स्टार्च के ग्रेन्स जो है वो नहीं होंगे। These are arranged centripetally within the cells of the bundle sheath. Such chloroplast are very large.
जो बंडल शीथ की कोशिकाएँ होती हैं वहाँ पर हमें क्रेंच टाइप क्लोरोप्लास्ट देखने को मिलेंगे। मतलब जो क्रेंच टाइप क्लोरोप्लास्ट है वह बंडल शीथ की कोशिकाओं में पाया जाएगा। तो जब भी क्रेंच टाइप क्लोरोप्लास्ट की हम बात करेंगे तो बंडल शीथ की कोशिकाओं में ही फोटोसिंथेसिस की क्रिया चल रही हो। ये किसमें चल रहे हैं हम? ये चल रहे हैं सी फोर प्लांट में। तो इतना समझ आया? यदि ये समझ नहीं आया हो तो बताना, आगे और भी है। हाँ चलो, तो दोनों में हमने अंतर समझ लिया। अब देखो यहाँ पे आपको एक मीजोफिल की कोशिका मिलेगी और एक मिलेगी आपको यहाँ पे बंडल शीथ की कोशिका। तो इन्हीं के बारे में हम बात कर रहे थे, इन्हीं के बारे में हम बात कर रहे थे। देखिए अभी क्या है कि आ, वायरल फीवर आ गया था और वायरल फीवर आने के कारण थोड़ी सी जो एनर्जी है वो मेरे अंदर कम है और उसके कारण मैं आपको ज़्यादा लंबा लेक्चर भी नहीं पढ़ा पाऊंगा। निशान सेंड टाइम तो फिक्स है। अंशिका गोस्वामी जी कोई टाइम भी फिक्स रखो ना। हाँ, अंशिका जी टाइम बिल्कुल फिक्स रखेंगे, कल से टाइम फिक्स रखते हैं, कोई बात नहीं। हर्षित सिंह, मेरे नोट्स की क्वालिटी बहुत अच्छी है। हर्षित जी आपने हम पर भरोसा दिखाकर जो तीन सौ रुपये खर्च किए और आपको यदि क्वालिटी अच्छी मिल रही है तो इसके लिए भाई हम बहुत बहुत आपका आभार व्यक्त करते हैं। और मैं तो यही कहूँगा कि सारे बच्चे नोट्स को जो है वो बाय करें, क्योंकि उससे देखो एक मुझे भी सपोर्ट मिलता है, फाइनेंशियल सपोर्ट, उससे मैं आगे और अच्छा कुछ करने के बारे में सोचता हूँ। यदि टीचर्स को हायर वगैरह करना है तो उन्हीं पैसों से अपन टीचर्स को हायर करेंगे, क्योंकि हम तो फ्री में पढ़ा सकते हैं लेकिन कोई दूसरा आके यहाँ पे फ्री में पढ़ाएगा कोई भी ऐसा नहीं करना चाहता। तो अपन दूसरे टीचर्स को हायर करने की कोशिश करते हैं। अभी मैं एक दूसरी कोचिंग में ऑफलाइन क्लासेस लेने के लिए जा रहा हूँ, क्योंकि उससे थोड़ा सा अपन जो आ, कह सकते हैं अपनी जो इकोनॉमिक कंडीशन है उसको सुधारा जा सके, जिससे कि अपन और टीचर्स को उसी पैसे से हायर कर सके। तो वो भी एक आपके लिए बहुत अच्छी बात है। तो मैं तो यही कहूंगा भाई जो भी बच्चा यहाँ पे आ रहा है यदि नोट्स ले भी लेता है तो वो एक ये भी कह सकता है कि हमने सर को डोनेट कर दिया, यदि पढ़ना भी चाहे नहीं भी पढ़ना चाहे तो नोट्स वगैरह उसको लेना चाहिए, जिससे कि एक डोनेशन भी हमें मिल सके। और डोनेट करने के लिए मैं इसलिए नहीं बोलता हूं क्योंकि वो फिर एक अलग वे हो जाता है। पहले मैंने बोला आपको दो तीन महीने क्लास लूंगा, फिर उसके बाद में जो भी इच्छुक व्यक्ति होंगे उनसे अपन बोला जाएगा कि भैया यदि आपको कुछ डोनेट करना है हमारे इंस्टीट्यूट के लिए तो डोनेट आप कर सकते हैं। लेकिन अभी तो मैं नहीं बोल सकता, अभी सिर्फ आपको नोट्स ही दे सकता हूं एज अ डोनेशन या फिर एज अ आप उसे फी भी मान सकते हैं। तो मीजोफिल और बंडल शीथ की कोशिकाओं में हमारा रिएक्शन सेंटर चलता है। तो देखिए डिवीजन ऑफ लेबर, मीजोफिल में क्या होगा और बंडल शीथ में क्या होगा। हमने देख लिया बंडल शीथ की कोशिकाओं में पाई जा रही है क्रेंज एनाटॉमी, और यही क्रेंज एनाटॉमी सी फोर प्लांट को अलग बनाती है, सी फोर प्लांट को सी फोर प्लांट बनाती है। तो देखते हैं मीजोफिल की जो कोशिकाएं हैं, सी ओ टू यहां पे एब्जॉर्ब किया गया। सी ओ टू एब्जॉर्ब करने के बाद सबसे पहले यहां पे चार कार्बन वाला एक उत्पाद बना, वो है हमारा ऑक्सैलो एसिटिक एसिड, और उसके बाद में फिर आपका तीन कार्बन वाला जो पीईपी था, है ना, यही है CO2 एक्सेप्टर। तो दो क्वेश्चन आपसे यहाँ पे पूछे जा सकते हैं कि CO2 एक्सेप्टर कौन है, पीईपी, और सबसे बन, आ, बनने वाला पहला उत्पाद कौन सा है, OAA। हैच एंड स्लैग साइकिल आपका कहां पर चला, मीजोफिल सेल में भैया। हैच एंड स्लैग साइकिल कहां पर चला, मीजोफिल सेल में। मीजोफिल सेल के बाद में जब बंडल शीथ में इसकी रिएक्शन पहुंचती है तो बंडल शीथ में आपका कैल्विन साइकिल ही चलता है। बंडल शीथ में क्या चलता है आपका, कैल्विन साइकिल चलता है, और कैल्विन साइकिल के दौरान ही फिर एक्सोज आपका निर्माण होगा। तो जो सी फोर प्लांट है उसमें अलग क्या है, उसमें डिफरेंट क्या है, उसमें डिफरेंट है हमारा मीजोफिल। जो हैच एंड स्लैग चल रहा है वो मीजोफिल सेल्स में चलेगा, मीजोफिल सेल के बाद में बंडल शीथ की सेल में तो कैल्विन साइकिल ही चलता है, कैल्विन साइकिल ही चलता है। छह कार्बन वाला प्रोडक्ट है, ठीक है, छह कार्बन से तीन तीन कार्बन के दो प्रोडक्ट बने, इन तीन कार्बन से पांच कार्बन वाला आरयूबीपी बन जाएगा, एक एक्सोज आपका निकल जाता है। जो हमने कैल्विन साइकिल में पढ़ा ना वो पूरा का पूरा यहां पर हो जाएगा। तो दो प्रकार से यहां पे रिएक्शन कंप्लीट होगी, पहले कौन सी, हैच एंड स्लैक होगा, फिर उसके बाद में अल्टीमेटली चलना कैल्विन ही है, अल्टीमेटली चलना कैल्विन ही है, लेकिन ये वाली जो प्रोसेस है ये इसमें एक एक्स्ट्रा प्रोसेस है, ये इसमें एक्स्ट्रा प्रोसेस है, ठीक है। हम्म चलिए इस लेक्चर को मैं यहीं पर एंड करता हूं, क्योंकि आ, उस हिसाब से मैं आप लोगों को नहीं एक्सप्लेन कर पाऊंगा जिस हिसाब से मैं सोच रहा हूं, तो क्योंकि थोड़ी सी वीकनेस भी मुझे फील हो रही है। तो आगे आने वाली क्लास में आपको इवनिंग में लेने की कोशिश करूंगा, आधे से एक घंटे की क्लास जो हमारी मैथमेटिक्स की होगी, क्योंकि अभी तो देखो चार बजे मुझे यहाँ से निकलना है, फिर डेढ़ घंटे का लेक्चर मुझे वहाँ पे लेना ही होगा, क्योंकि अब वो तो अपने को पेमेंट दे रहे हैं तो लेक्चर लेना होगा। पहला लेक्चर है आज, देखकर आते हैं कैसा क्या माहौल है, यदि ठीक लगेगा तो पढ़ाएंगे, नहीं तो कोई प्रॉब्लम है ही नहीं, आपको बताते हैं जो भी होगा, क्योंकि आप लोग तो भाई ऐसा है कि डेली आप यहाँ यहाँ पर आकर जुड़ते हो तो आप लोगों से कॉन्वर्सेशन हो ही जाता है, तो आपको बताएंगे जैसा भी है। चलिए ठीक है, okay, bye bye, take care, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत।